Hello everyone, I am Hardik Sheta from Saraswat International Academy Vapi. आज हम standard ten subject science chapter number two acid base and salts को आगे बढ़ाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं <clears throat> नेक्स्ट रिएक्शन। ठीक है, हम पढ़ रहे हैं chemical properties of acids and base. तो उसमें हमने दो एक्टिविटी पहले भी देखी थी, एक्टिविटी नंबर 2.3 एंड 2.4, जिसमें हमने पढ़ा था how do acids and base react with metals. और अभी हम पढ़ने वाले हैं how do metal carbonate and metal hydrogen carbonate react with acids. Metal carbonate या तो मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट एसिड के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। तो उसके लिए activity 2.5, take two test tubes, label them as A and B. ठीक है ना, दो टेस्ट ट्यूब लेनी है और उनको ए एंड बी दो नाम दे दो। चलो ठीक है। <clears throat> Take about 0.5 gram of sodium carbonate in test tube A. Test tube A के अंदर आपको क्या लेना है, 0.5 gram sodium carbonate Na2CO3 and about 0.5 gram of sodium hydrogen carbonate मतलब NaHCO3 in test tube B. <clears throat> ठीक है, तो हमने क्या किया, दो टेस्ट ट्यूब ली है, एक टेस्ट ट्यूब को नाम दिया ए, दूसरी को नाम दिया बी। एक टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने डाला है सोडियम कार्बोनेट, दूसरे टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने डाला है 0.5 ग्राम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। ठीक है, add about 2 ml of dilute HCl to both the test tubes. What do you observe? आपने ऑब्जर्व क्या किया? उसके बाद देखो, pass the gas produced in each case through lime water, मतलब calcium hydroxide solution as shown in figure. Record your observations. ठीक है, तो समझो यहाँ पे होगा क्या <clears throat> कि सपोज सोडियम कार्बोनेट है आपके पास, टेस्ट ट्यूब है और टेस्ट ट्यूब के अंदर आपने डाला डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो आपको यहाँ पे थोड़ा गैस जनरेट होता हुआ नज़र आएगा। आपको पूछा है ना व्हाट डू यू ऑब्जर्व, तो आपको लिखना पड़ेगा कि यहाँ पे कोई गैस जनरेट हो रहा है, वो कौन सा गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ठीक है, और ये मैंने ऑलरेडी आपको जब मैंने पढ़ाया था chemical properties of acids and bases, तो उसमें हमने देखा था, यहाँ पे देखो एसिड जब किसी मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करेगा तब हमें मिलेगा salt plus water plus carbon dioxide gas, ठीक है ना। तो यहाँ पे सोडी सॉल्ट मिला, कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी मिला और वाटर भी मिला, ठीक है। अब वो गैस जो जनरेट हुआ है उसको हमने कहाँ से पास कराया, लाइम वाटर से, मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन यहाँ पे है, देखो अनदर टेस्ट ट्यूब में, मतलब वो गैस को इस रास्ते से हम लेके गए और ऐसे ऐसे करके यहाँ से पास कराया, ठीक है। ये डिलीवरी ट्यूब है और जिसके थ्रू हमने गैस को हम लेके आए टेस्ट ट्यूब में, ओके। तो जैसे ही कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन के अंदर ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस आएगा तो आपको यहाँ पे वाइट कलर के प्रिसिपिएट्स फॉर्म होते हुए नज़र आएंगे। ये जो पूरा ग्लास है वो आपको वाइट कलर का बन, बना हुआ नज़र आएगा, ठीक है। ओके, कुछ ऐसे देखो, ऐसा नज़र आएगा आपको। ये टेस्ट ट्यूब है ना, वो ऐसी हो जाएगी, दिख रहा है आपको? ओके, वो वाइट कलर के प्रेसिपिएट्स है। ओके, तो रिएक्शन क्या होगी वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो पहले टेस्ट ट्यूब ए के लिए लिखते हैं, वाइट कलर से लिख रहा हूँ, वाइट बैकग्राउंड में कहाँ से दिखेगा, ठीक है। पहले ए के लिए लिखते हैं। चलो ए टेस्ट ट्यूब के अंदर क्या रिएक्शन होगी, तो हमारे पास था क्या, N A two C O three solid form plus hydrochloric acid हमने ऐड किया तो H C L aqueous form में था, और आफ्टर रिएक्शन हमें क्या क्या मिला, तो एक मिलेगा N A C L sodium chloride aqueous form में plus H two O liquid form में plus carbon dioxide gas C O two gaseous state, state में, ठीक है। अब यहाँ पे बैलेंस करना है, तो यहाँ पे एन ए कितने टाइम्स है, टू टाइम्स, तो मैंने क्या किया यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दिया। क्लोरीन हो गया टू टाइम्स, तो यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये एच सी एल में हाइड्रोजन टू टाइम्स, तो ये तो इधर हाइड्रोजन टू टाइम्स है ही। ओके, कार्बन यहाँ पे वन टाइम, यहाँ पे वन टाइम, ओके, तो ऑक्सीजन की बात करते हैं। यहाँ पे थ्री, यहाँ पे वन प्लस टू थ्री। चलो सब कुछ बैलेंस्ड कंडीशन में है। सिर्फ आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नाम लिखना है कि कौन सा सब्सटेंस क्या है, ठीक है। वो एक बार अच्छे से एक्सप्लेन कर दो। यहाँ पे क्या लिखोगे, सोडियम कार्बोनेट, यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड, यहाँ पे सोडियम क्लोराइड जो कि सॉल्ट है, ये एच टू ओ वाटर और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अब देखते हैं टेस्ट ट्यूब बी के अंदर क्या रिएक्शन होगी। तो बी के अंदर हमने क्या लिया था, N A H C O three, sodium hydrogen carbonate. उसके साथ हमने एच सी एल ऐड कराया, फिर से वही चीज़ें हमें मिलेगी, N A C L plus H two O plus C O two. और यहाँ पे इक्वेशन आपको ऑलरेडी बैलेंस्ड कंडीशन में मिल रहा है, देखो। तो बैलेंसिंग की भी ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, बस आपको नाम लिख देने हैं सबको, वो भूलना नहीं है एग्जाम में। क्लियर? तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस जनरेट हुआ। अब उसको हम टेस्ट करना चाहते हैं कि वहाँ पे एग्जैक्ट कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही है ना, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे आप लिखोगे on passing carbon dioxide gas through lime water. Lime water मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो रिएक्शन क्या होगी, रिएक्शन होगी C A O H twice. Lime water हो गया ये, और वो भी हमने रखा था एक्वस फॉर्म में, उसमें से क्या पास कराया, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ठीक है ना। तो ये था लाइम वाटर, या फिर आप बोल सकते हो calcium hydroxide. Carbon dioxide gas आपको पता है। यहाँ पे बना C A C O three solid form में, क्योंकि प्रिसिपिएट्स हैं, और प्रिसिपिएट्स क्या होते हैं वो आपको पता है, ठीक है ना, कि ऐसे कोई लिक्विड है और उसके अंदर कुछ पार्टिकल्स जो सॉलिड फॉर्म में होते हैं वो आपको सस्पेंडेड मिलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रिसिपिएट्स। तो यहाँ पे <clears throat> कैल्शियम कार्बोनेट के वाइट कलर के प्रिसिपिएट्स हमें मिलेंगे। Clear, C A C O three के। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो ये क्या है, वाइट precipitate. Okay, चलो ये कार्बन डाइऑक्साइड पास कराया तो ये रिएक्शन हो गई। अब आप कंटिन्यूसली पास कराते रहो, मतलब और ज़्यादा पास करा दिया तो, तो यहाँ पे लिखोगे आप on passing excess carbon dioxide. Okay, अब मतलब ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड आपने पास करा दिया तो देखो ये सी ए सी ओ थ्री के प्रिसिपिएट्स तो फॉर्म हुए ही थे, तो कार्बन डाइऑक्साइड आपने थोड़ा सा पास कराया तो सी ए सी ओ थ्री था ही सॉल्यूशन में, सॉलिड फॉर्म में, वहाँ पे वाटर भी प्रेजेंट था, मतलब लिक्विड फॉर्म में वाटर भी है, और हमने ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पास कराया सी ओ टू गैसियस फॉर्म में, तो आपको मिलेगा C A H C O three twice, calcium hydrogen carbonate. क्या मिलेगा आपको? कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है। और ये एक्वस फॉर्म में मिलेगा, मतलब यहाँ पे जो प्रिसिपिएट्स फॉर्म हुए थे वो निकल जाएँगे। क्यों? क्योंकि ये जो पार्ट है वो सॉल्यूबल इन वाटर है, ठीक है। तो limestone, chalk, marble are different forms of calcium carbonate. All metal carbonates and metal hydrogen carbonates reacts with acid to give corresponding salt, carbon dioxide and water. ठीक है, इसीलिए हम यहाँ पे शॉर्ट में लिखते थे एसिड प्लस मेटल। मेटल के साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी हो सकता है, सॉरी मेटल के साथ कार्बोनेट भी हो सकता है और <clears throat> बाइकार्बोनेट भी हो सकता है, मतलब सी ओ थ्री भी हो सकता है या फिर एच सी ओ थ्री भी हो सकता है। और आपको मिलेगा <clears throat> salt plus water plus C O two gas. ठीक है, ऑलरेडी हमने यहाँ पे आगे याद रखा हुआ था ये।
चलो, तो ये एक्टिविटी की हेल्प से आपको पता चल गया कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ठीक है। तो फिर से मैं यहाँ पे रिपीट कर देता हूँ, एक्टिविटी में आप स्टेप्स क्या लिखोगे कि आप टेस्ट ट्यूब लेने वाले हो, दो टेस्ट ट्यूब, एक को नाम देना है ए, दूसरे को बी। ऐसा क्यों? <clears throat> क्योंकि आपको मेटल की रिएक्शन कार्बोनेट के साथ भी करानी है और रिपीट करनी है वही प्रोसेस हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ भी, ठीक है। अब पहले बात करते हैं टेस्ट ट्यूब ए के लिए। तो टेस्ट ट्यूब ए के लिए हमने यहाँ पे देखो सोडियम कार्बोनेट लिया हुआ है, मतलब यहाँ पे जो आपको सॉलिड जो ग्रेन्यूल्स नज़र आ रहे हैं वो सोडियम कार्बोनेट है। <clears throat> टेस्ट ट्यूब के अंदर हमने डाला है डाइल्यूटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो इन दोनों के बीच में रिएक्शन स्टार्ट हुई, किन के बीच में? H C L and sodium carbonate के बीच में। और यहाँ पे क्या जनरेट हुआ? Carbon dioxide gas. वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, डिलीवरी ट्यूब के थ्रू <clears throat> लेके जाते हैं अनदर टेस्ट ट्यूब में, और जहाँ पे हमने पहले से रखा हुआ है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, मतलब लाइम वाटर। जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड इसमें से पास होने लगेगा <clears throat> वैसे वैसे calcium hydroxide solution plus carbon dioxide की रिएक्शन स्टार्ट होगी और आपको वहाँ पे वाइट प्रेसिपिटेट्स फॉर्म होते हुए नज़र आएंगे, ठीक है। इससे पता चलेगा presence of carbon dioxide gas, ठीक है। और वो जो वाइट कलर के प्रेसिपिटेट्स है वो क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट के। अगर हमने और ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पास कराया तो जो जनरेट हुआ था प्रेसिपिटेट कैल्शियम कार्बोनेट का, उसी के साथ कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्शन दे देगा और आपको मिलेगा कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। और ये सॉल्यूबल इन वाटर है, मतलब प्रेसिपिटेट्स है वो यहाँ पे नहीं रहेंगे। क्लियर यहाँ तक? और सेम रिएक्शन आपको रिपीट करनी है टेस्ट ट्यूब बी के साथ, जिसमें हमने डाला हुआ था मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है। अब बात करते हैं एक्टिविटी 2.6। क्या हम पढ़ रहे हैं? How do acids and bases react with each other. तो हमने याद रखा था बी अ सुपर वुमन, मतलब बेस प्लस एसिड क्या मिलता था? Salt plus water.
अब ऐसा क्यों? तो ये जो रिएक्शन है वो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, ठीक है। इस रिएक्शन को आप क्या-क्या नाम दे सकते हो समझो। एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, दूसरा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, और एक तीसरा भी नाम है जिसको आप बोल सकते हो एक्सोथर्मिक रिएक्शन। <clears throat> तो यहाँ पे होगा क्या समझो, किसी भी एसिड को मैं एक्वस फॉर्म में लाऊं तो एसिड क्या देता है? H प्लस आयन देता है ना। H प्लस आयन जो स्टेबल नहीं रहता था तो किसके साथ कंबाइन होता था? वाटर के साथ, और क्या बनाता था? एच थ्री ओ प्लस, जिसको हम बोलते थे हाइड्रोनियम आयन। बेस क्या देता है? बेस देता है हाइड्रोक्साइड आयन, मतलब ओ एच माइनस। <clears throat> अब सोचो, जब हम एसिड एंड बेस को कंबाइन करेंगे तब H प्लस आयन को स्टेबल होने के लिए वाटर का सहारा लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे दो आयंस अनस्टेबल है, H plus भी ओ एच माइनस भी, ये दोनों कंबाइन होके बना देंगे H two O water. Question ये होता है कि सॉल्ट कहाँ से आया? सॉल्ट प्लस वाटर है ना। तो हम एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज मैं एसिड ले लूँ एच सी एल और बेस ले लूँ एन ए ओ एच। अब डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कैसे समझो, यहाँ पे ये H प्लस आयन रिलीज करेगा, यहाँ पे ये ओ एच माइनस रिलीज करेगा, ये दोनों कंबाइन हो जाएंगे तो क्या बनेगा? एच टू ओ, ठीक है। सेम वे यहाँ पे है सी एल, यहाँ पे है एन ए, ये कंबाइन हो जाएंगे, क्या बनेगा? एन ए सी एल। इसीलिए तो हम बोलते, बोल सकते हैं इसको डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। और यहाँ पे एसिड और बेस एक दूसरे की इफेक्ट को नलीफाई करने की ट्राई करते हैं, इसीलिए बनता है सॉल्ट प्लस वाटर, और आप इसीलिए इस रिएक्शन को बोल सकते हो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे देखो एक्टिविटी 2.6 में take about 2 ml of dilute NaOH solution in a test tube and add, add 2 drops of phenolphthalein solution.
ओके, NaOH मतलब क्या है? बेस। और बेस के अंदर आप फिनोफ्थेलिन सॉल्यूशन डालते हो तब क्या होता है? What is the colour of solution? तो कलर क्या बनेगा? पिंक। ठीक है ना, हमने यहाँ पे ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। देखो यहाँ पे जब हम बेस है उसको स्टडी करते हैं तब ये जो फिनोफ्थेलिन सॉल्यूशन है वो कौन से कलर का बनता है? पिंक कलर का। ठीक है, तो यहाँ पे आप आंसर लिखोगे पिंक। उसके बाद क्या करते हैं? Add dilute H C L solution to the above solution drop by drop. एक एक ड्रॉप करके आपको क्या करना है? एच सी एल ऐड करते जाना है। Is there any colour change for the reaction mixture? समझो NaOH लार्ज अमाउंट में था और उसके अंदर धीरे धीरे वन बाय वन आप एच सी एल ऐड कर रहे हो, तो क्या होगा कि ये NaOH की जो बेस की इफेक्ट थी वो धीरे धीरे नलीफाई होना स्टार्ट करेगी। मतलब ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट करते हैं। तो जो पिंक कलर आया था सॉल्यूशन में वो धीरे धीरे लाइट होता जाएगा। इनिशियली डार्क पिंक कलर था, धीरे धीरे लाइट पिंक होता जा जाएगा और ये जो सॉल्यूशन है वो कलर कलरलेस सॉल्यूशन बनने की ओर आगे बढ़ेगा। Why did the colour of phenolphthalein change after the addition of this of an acid? तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि एसिड है वो बेस की इफेक्ट को कैंसल आउट कर रहा है। ठीक है, now add a few drops of NaOH to the above mixture. अब आपने क्या किया समझो, पहले इसमें NaOH था, आपने मिक्स किया HCl, तो ये एक दूसरे की इफेक्ट को कैंसल आउट कर गए। अब फिर से आप NaOH डालोगे तो क्या करे होगा, तो ये जो सॉल्यूशन है वो और फिर से ज़्यादा बेसिक बनेगा, तो ये फिर से जो पिंक कलर है वो रीअपियर होगा। <clears throat> तो यहाँ पे लिखा है does the pink colour of the phenolphthalein reappear, तो यहाँ पे आपको फिर से मिलेगा। Why do you think this has happened, ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि हमने बाद में फिर से NaOH डाला था जिसकी वजह से ये सॉल्यूशन ज़्यादा बेसिक बना और जो बेस की इफेक्ट है वो आपको मिली। इन शॉर्ट, अगर सॉल्यूशन में H प्लस आयन ज़्यादा है तो एसिडिक बिहेवियर मिलेगा, OH माइनस ज़्यादा है तो बेसिक बिहेवियर बन मिलेगा। अब हम फॉर एग्जांपल लेते हैं, for example OH minus particles initially समझना टेन थाउजेंड थे, क्लियर? अब H प्लस आयन धीरे धीरे आप इंक्रीज कर रहे हो, तो H plus ion initially ten थे, फिर आपने हंड्रेड किए, फिर आपने वन थाउजेंड किए, फिर आपने टेन थाउजेंड किए। तो मतलब यहाँ पे जो सॉल्यूशन का पिंक कलर था वो धीरे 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 लाइट होता हो गया और पिंक कलर है वो यहाँ पे निकल गया। ठीक है, फिर आपने क्या किया, तो आपने फिर से ओ एच माइनस के फाइव थाउजेंड पार्टिकल्स ऐड किए, मतलब बेस वाला एन ए ओ एच जो था वो आपने ऐड किया सॉल्यूशन में। तो अब ये हो गए फिफ्टीन थाउजेंड और ये है टेन थाउजेंड। तो इफेक्ट किसकी ज़्यादा, बेस की। तो बेस में क्या होता है, फिनोप्थिलिन के साथ पिंक कलर मिलता है, इसीलिए आपको पिंक कलर आपको वापस मिला। क्लियर? और बाकी रिएक्शन तो आपको वहाँ पे लिखी हुई है, तो एज इट इज़ रखनी है। एक चीज़ और, अगर एग्ज़ाम में आए what is a neutralization reaction, तो आपको लिखना है the reaction between an acid and a base to give a salt and water is known as neutralization reaction. ठीक है, मतलब base plus acid equal to salt plus water, ये रिएक्शन को हम बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। चलो यहाँ तक सब कुछ क्लियर होगा। अगर कोई किसी को कोई डाउट है तो एनी टाइम कांटेक्ट कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम इसी तरह एक्टिविटीज़ को आगे बढ़ाएंगे। ओके, और तब तक आप रिवीजन करते रहो और कोई डाउट है तो कांटेक्ट कर लो। Okay, thank you.